हाइना जोर वाइल्डोग की फाइट हो जाए तो किसकी जीत होगी देखिए दोनों ही जुन्वे रहते हैं इसलिए इनकी लडाई देखना काफ़ इंट्रेस्टिंग होगा एक हाइना के जुन्वे एवरेश 30 सदस्य होते हैं और ये सबी मिलकर एक साथ जंगली बैसो विल्ड बीस्ट और जवरा को भी निप्टा देते हैं अगर ये काफी नहीं लग रहा तो राइनो कैसा होगा ये हाइना इतने जिद्धी है कि राइनो पर गंटो नई दिनों तक लगातार अटेक करते हैं अब आप सोचोगे राइनो तो टैंक है इनके अटेक से क्या होगा दरसल ये राइनो के पिछवाडे के सबसे वीक पॉइंट नट्स पर हमला करते हैं और लगातार हमला करने की वज़े से राइनो से इतना खून निकल जाता है कि ये मर जाता है अब आप सोचोगे मरने के बाद ये राइनो को खाएंगे कैसी? वीक पॉइंट से अब देखते हैं हमारे वाइल डोक्स क्या कर रहे हैं वाइल डोक के इस जूड में 40 हदस्य हैं और ये सबी मिलकर अफरीका के सबसे सक्सेसफुल हंटर बन जाते हैं लेकिन हाइना के विरुदिन के सबसे बड़ी कमजोरी इनकी बाइट और वेट होगा वाइल डोक का एवरेज वजन 22 किलो और बाइट फोर्स 317 PSI होती है वाइस पोटेड हाइना की बात करें तो 64 किलो वजनी और इनकी बाइट फोर्स 1100 PSI की है आपको साफ जी कराइट इसकी जीत होगी तो नहीं चेकमट की जीत है